Good morning, good afternoon, good evening friends, this is Sudhindra sir from player of numbers YouTube channel. हम हैं वीडियो लेक्चर 2 में। आज एक नए टॉपिक को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है ओपन सेंटेंस। लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था स्टेटमेंट क्या होता है, उसकी ट्रूथ वैल्यू क्या होती है। एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं। जो डिक्लेरेटिव सेंटेंस होते हैं वही स्टेटमेंट होते हैं। क्यों स्टेटमेंट होते हैं? क्योंकि डिक्लेरेटिव सेंटेंस को पढ़ते ही ट्रू या फॉल्स की फीलिंग आती है। Now it's time to understand what is open sentence. So patience बनाकर आपको पूरी वीडियो देखनी है क्योंकि ये लेक्चर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो आइए फ्रेंड्स समझते हैं what is an open sentence. पहले हम लोग समझते हैं ओपन सेंटेंस क्या होता है। तो यहाँ पर मैंने 4 से 5 एग्जाम्पल्स लिया है। So through example I will explain you कि इसको ओपन सेंटेंस क्यों बोलते हैं। सो अगर आप फर्स्ट एग्जाम्पल देखोगे तो यहाँ पे दिया है x plus six is equal to nine. So question is sir ये ओपन सेंटेंस क्यों है और ओपन सेंटेंस स्टेटमेंट होता है कि नहीं? तो फ्रेंड यहाँ पे जो एग्जाम्पल दिया है x plus six is equal to nine, यहाँ पर वेरिएबल की वैल्यू मिसिंग है। यहाँ पे जो वेरिएबल x दिया हुआ है इसकी वैल्यू मिसिंग है। वैल्यू मिसिंग होने की वजह से इसको जज करना मुश्किल है कि ये ट्रू है या फॉल्स। फॉर एग्जाम्पल सपोज अगर x की वैल्यू यहाँ पे दी होती, सपोज x की वैल्यू क्या दी होती, 2 दी होती, तो मैं बोल सकता था सिक्स प्लस टू क्या होता है, 8 होता है। मतलब मैं बोलता है कि इसकी ट्रूथ वैल्यू क्या होती, फॉल्स होती। ये स्टेटमेंट क्या हो जाता, फॉल्स हो जाता। तो फ्रेंड अगर वेरिएबल की वैल्यू कुछ दी होती तो यहाँ पर ट्रू या फॉल्स के सेंस आते हैं। फिलहाल यहाँ पर वेरिएबल की वैल्यू मिसिंग है। जब वेरिएबल की वैल्यू मिसिंग रहेगी तो कमेंट करना मुश्किल है कि ये ट्रू है कि फॉल्स। तो ऐसे सेंटेंस जिसमें कुछ ना कुछ सब्जेक्ट मिसिंग हो उसको कहते हैं ओपन सेंटेंस। मतलब फ्रेंड अगर कोई भी ऐसा सेंटेंस दिया है जहां पे सब्जेक्ट मिसिंग हो या कोई भी वेरिएबल की वैल्यू मिसिंग हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओपन सेंटेंस बोलते हैं। So question is, is it statement? So answer straight forward is no. Open sentence कभी भी स्टेटमेंट नहीं होते। Open sentence is not a statement. ये क्या होते हैं, स्टेटमेंट नहीं होते हैं, नॉट अ स्टेटमेंट। चलिए फ्रेंड अभी हम लोग दूसरा एग्जांपल देखते हैं। ही इज ऑनेस्ट। अरे भाई कौन कौन ऑनेस्ट है यहाँ पे? यहाँ पे कोई सब्जेक्ट तो दिया ही नहीं है, तो ये भी क्या है, ओपन सेंटेंस है। अगर ये ओपन सेंटेंस है तो ये स्टेटमेंट नहीं होगा, और अगर स्टेटमेंट नहीं होगा तो मैं इसकी ट्रूथ वैल्यू नहीं फाइंड कर सकता। यहाँ पे क्या दिया है, x into five is equal to twenty. यहाँ पे भी वेरिएबल की वैल्यू क्या है, मिसिंग है, तो ये भी क्या है, ओपन सेंटेंस है। जहां पे भी कोई वैल्यू मिसिंग रहेगी या सब्जेक्ट मिसिंग रहेगा तो क्या हो जाता है, ओपन सेंटेंस हो जाता है। और अगर ओपन सेंटेंस रहेगा तो वो स्टेटमेंट नहीं होगा। यहाँ पर दिया है it is red in colour, यहाँ पे किसका कलर रेड दिया है वो दिया ही नहीं है, इसलिए मैं बोल सकता हूँ ये भी स्टेटमेंट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये ओपन सेंटेंस है। So friend understood what is open sentence. Open sentence आपको समझ में आया क्या होता है? कोई भी सेंटेंस जहां पे कुछ मिसिंग हो वो क्या होता है, ओपन सेंटेंस होता है। अभी मैंने कुछ सेंटेंसेस लिए हैं, वो सेंटेंसेस को मुझे चेक करना है कि ये स्टेटमेंट है कि नहीं, और अगर स्टेटमेंट है तो उसकी ट्रूथ वैल्यू को मुझे क्या करनी है, फाइंड करनी है। तो चलिए उसको भी हम लोग क्या करते हैं, फाइंड करते हैं।
सो फ्रेंड यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल लिए हैं, सेंटेंसेस लिए हैं, six into four is equal to twenty five, ऐसे कुछ सेंटेंसेस लिए हैं सात आठ। इसको मुझे सेंटेंसेस को चेक करना है कि ये स्टेटमेंट है कि नहीं, और अगर स्टेटमेंट है तो उसकी ट्रूथ वैल्यू क्या होगी। और याद रखना फ्रेंड, अगर कोई भी सेंटेंस स्टेटमेंट नहीं होगा तो उसकी ट्रूथ वैल्यू हम लोग नहीं फाइंड कर सकते। लास्ट लेक्चर में भी मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे क्या दिया है, six into four equal to twenty five. ये सेंटेंस स्टेटमेंट है क्या? यस, ये स्टेटमेंट है। क्यों? क्योंकि ये डिक्लेरेटिव सेंटेंस है। कोई भी डिक्लेरेटिव सेंटेंस दिया रहेगा तो वो ऑलवेज क्या होगा, स्टेटमेंट होगा। ये स्टेटमेंट है और इसकी ट्रूथ वैल्यू क्या है, सिक्स इंटू फोर क्या होता है, ट्वेंटी फोर होता है। बट यहाँ पे क्या दिया है, इक्वल टू ट्वेंटी फाइव दिया है, तो इसकी ट्रूथ वैल्यू क्या होगी, फॉल्स होगी। यहाँ पे क्या आएगा, एफ आ जाएगा। फॉल्स को हम लोग कैपिटल एफ से डिनोट करते हैं और ट्रू को हम लोग कैपिटल टी से डिनोट करते हैं। यहाँ पे क्या दिया है, next one, x plus five is equal to eight. यहाँ पे जो वेरिएबल एक्स है इसकी वैल्यू क्या है, मिसिंग है, तो ये क्या है, ओपन सेंटेंस है, और ओपन सेंटेंस कभी भी स्टेटमेंट नहीं होते, तो ये क्या हो जाएगा, स्टेटमेंट नहीं होगा। और अगर ये स्टेटमेंट नहीं होगा तो इसकी ट्रूथ वैल्यू हम लोग नहीं फाइंड कर सकते। Next one, what are you doing. यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, सवाल कर रहे हैं, यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो ये क्या है, ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, और इंट्रोगेटिव सेंटेंस भी स्टेटमेंट नहीं होते हैं। Next one, please sit down. यहाँ पे हम लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ये कौन सा सेंटेंस है, ये इंपरेटिव सेंटेंस है, तो ये भी क्या होगा, स्टेटमेंट नहीं होगा। Next one, the moon revolves around the earth. यहाँ पे एक सिंपल सेंटेंस दिया हुआ है। सिंपल सेंटेंस क्या होता है, डिक्लेरेटिव सेंटेंस होता है, और डिक्लेरेटिव सेंटेंस ऑलवेज क्या होते हैं, स्टेटमेंट होते हैं। तो ये क्या होगा, स्टेटमेंट होगा, और अगर ये स्टेटमेंट है तो इसकी ट्रूथ वैल्यू क्या होगी, इसकी ट्रूथ वैल्यू क्या होगी, ट्रू होगी, कैपिटल टी होगी। क्यों? क्योंकि मून ऑलवेज अर्थ के रिवॉल्व घूमता रहता है। Next one, he is honest. अरे भाई कौन, किसके बारे में बोल रहा है यहाँ पे, ऑनेस्ट किसके बारे में बोल रहा है, तो ये क्या है, ये ओपन सेंटेंस है, बिकॉज यहाँ पे सब्जेक्ट मिसिंग है। तो अगर ओपन सेंटेंस दिया रहेगा तो ओपन सेंटेंस कभी भी स्टेटमेंट नहीं होते, इसलिए ये भी क्या होगा, स्टेटमेंट नहीं होगा। Next one, two is an even prime number. Two is an even prime number दिया है, ये डिक्लेरेटिव सेंटेंस है, और डिक्लेरेटिव सेंटेंस ऑलवेज स्टेटमेंट होते हैं। अब स्टेटमेंट है तो इसका ट्रूथ वैल्यू क्या होगा, ट्रू होगा, because two is an even prime number, two even prime number होता है। Next one, a quadrilateral has five side. अरे सर क्या बोल रहे हो, क्वाड्रिलेटरल की फाइव साइड थोड़ी ना होती है, फोर साइड होती है। तो ये क्या है, स्टेटमेंट है क्या? यस, ये स्टेटमेंट है बिकॉज ये डिक्लेरेटिव सेंटेंस है, बट इसकी ट्रूथ वैल्यू क्या होगी, फॉल्स होगी, बिकॉज क्वाड्रिलेटरल की फोर साइड होती है। अभी तक हमने क्या सीखा, अभी तक हमने सीखा ओपन सेंटेंस क्या होता है और कुछ सेंटेंसेस लिए, वो सेंटेंसेस को हमने चेक किया कि ये स्टेटमेंट है कि नहीं, और अगर स्टेटमेंट है तो उसकी ट्रूथ वैल्यू क्या होगी। Now we are going to study simple statement and compound statement. अभी हम लोग simple statement and compound statement को डिटेल में समझेंगे। सिंपल स्टेटमेंट को सीखने से पहले हम लोग पहले स्टेटमेंट को एक बार रिकॉल कर लेते हैं। स्टेटमेंट क्या होता है, डिक्लेरेटिव सेंटेंस जो होता है वो क्या होता है, स्टेटमेंट होता है। अब हम लोग समझते हैं सिंपल स्टेटमेंट क्या होता है। A statement which can not be split further into two और मोर स्टेटमेंट, वो क्या होता है, सिंपल स्टेटमेंट होता है। फॉर एग्जांपल सपोज अगर मैं लिख रहा हूं, अगर मैं लिख रहा हूं two is an even prime number, तो ये जो सेंटेंस है इसको मैं स्प्लिट नहीं कर सकता, इसकी वजह से मैं बोलूंगा ये क्या है, ये होगा सिंपल स्टेटमेंट। नेक्स्ट वन क्या दिया है, कंपाउंड स्टेटमेंट दिया है। कंपाउंड स्टेटमेंट क्या होता है, if a statement is the combination of two और मोर सिंपल स्टेटमेंट, मतलब अगर दो या दो से ज्यादा सिंपल स्टेटमेंट को जोड़ के अगर मैं एक स्टेटमेंट बनाता हूँ, एक सेंटेंस बनाता हूँ, तो वो क्या हो जाएगा, कंपाउंड स्टेटमेंट हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल भी लिया है friend, three is a prime, three is a prime, ये एक सिंपल सेंटेंस हो गया, ये एक सिंपल स्टेटमेंट हो गया, three is a prime. And next one क्या दिया है, four is an even number, four क्या है, इवन नंबर है। और यहाँ पे देखो दो सेंटेंस को जोड़ के एक स्टेटमेंट बनाया गया है, three is a prime and four is an even number. तो यहाँ पे दो स्टेटमेंट है, इसकी वजह से ये क्या हो जाएगा, कंपाउंड स्टेटमेंट हो जाएगा। मतलब अगर मैं दो या दो से ज्यादा सिंपल स्टेटमेंट को जोड़ के एक स्टेटमेंट बनाता हूं तो वो ऑलवेज क्या होता है, कंपाउंड स्टेटमेंट होता है। नेक्स्ट वन नीचे यहाँ पे लिखा है मैंने two is an even prime number, यहाँ पे एक सिंपल स्टेटमेंट लिखा हुआ है, सिंपल स्टेटमेंट लिखा हुआ है, ये सिंपल स्टेटमेंट का एग्जांपल है। मतलब अगर कोई एक डिक्लेरेटिव सेंटेंस दिया रहेगा तो वो ऑलवेज क्या होगा, सिंपल स्टेटमेंट होगा। और अगर मैं सिंपल स्टेटमेंट को जोड़ के एक बड़ा स्टेटमेंट बनाता हूं तो वो ऑलवेज क्या हो जाएंगे, कंपाउंड स्टेटमेंट हो जाएंगे। Now it's time to study logical connectives, जिसके ऊपर हमारा पूरा चैप्टर बेस्ड है। अब हम लोग समझेंगे लॉजिकल कनेक्टिव्स क्या होता है। Logical connectives, the word or phrase which are used to connect two statement are called logical connectives. जैसे मैंने कंपाउंड स्टेटमेंट आपको बताया था, दो सिंपल स्टेटमेंट को हम लोग जोड़ के कंपाउंड स्टेटमेंट बनाए थे, अभी पहले अभी मैंने आपको एग्जांपल दिखाया था। तो जो वर्ड उसको जोड़ने का काम करता है, मतलब अगर कोई वर्ड से मैं उसको जोड़ रहा हूं तो वो वर्ड क्या होंगे, लॉजिकल कनेक्टिव्स होंगे। वही मुझे यहाँ पे सीखना है। फॉर एग्जाम्पल सपोज अगर मैं यहाँ पे लिया हूँ P stand for monsoon is a very good. और याद रखना फ्रेंड, logic में आपको क्या करना है, कोई भी अगर सेंटेंस दिया है तो उसको हम लोग स्मॉल अल्फाबेट से डिनोट करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिया है monsoon is a very good and दूसरा स्टेटमेंट लिया है रिवर्स आर राइजिंग। तो ये जो स्टेटमेंट है इसको मैं पी एंड क्यू से डिनोट किया है। ऐसे ही आपको थ्रू आउट द चैप्टर करना है, जो भी स्टेटमेंट दिया रहेगा उसको स्मॉल अल्फाबेट से आपको क्या करना है, डिनोट करना है। जैसे मैंने यहाँ पे पी से डिनोट किया है monsoon is very good, Q दिया है, क्यू मैंने यहाँ पे डिनोट किया है रिवर्स आर राइजिंग। ऐसे ही आप कोई भी अल्फाबेट से डिनोट कर सकते हो, इसको ए बी से भी, पी क्यू से भी, एक्स वाई किसी से भी डिनोट कर सकते हो, आपके ऊपर है। तो इसको यहाँ पे देखो दो सिंपल स्टेटमेंट दिए हैं, इसको मुझे क्या करना है, कंपाउंड स्टेटमेंट बनाना है। कंपाउंड स्टेटमेंट बनाने के लिए जो यहाँ पे हम लोग वर्ड यूज करेंगे उसको ही हम लोग क्या बोलेंगे, लॉजिकल कनेक्टिव्स बोलेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिखा है monsoon is very good and rivers are rising. तो मैंने जो एंड बोला वो क्या हो जाएगा, लॉजिकल कनेक्टिव्स हो जाएगा। क्यों? बिकॉज एंड अगर मैं यहाँ पे लिखूंगा तो ये जो सेंटेंस है ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ये स्टेटमेंट पूरा कंप्लीट होके कंपाउंड स्टेटमेंट बन जाएगा। तो यहाँ पे जो एंड आएगा वो क्या हो जाएगा, लॉजिकल कनेक्टिव्स हो जाएगा। दो स्टेटमेंट को जोड़ने का काम जो वर्ड करेगा वो ऑलवेज क्या होगा, लॉजिकल कनेक्टिव्स होगा। सिमिलरली एक और एग्जांपल हम लोग लेते हैं और समझते हैं लॉजिकल कनेक्टिव्स क्या होता है।
तो फ्रेंड यहाँ पे एग्जांपल दिया है Ram is smart and next one दिया है राम इज हेल्थी. एक स्टेटमेंट दिया है राम इज स्मार्ट और दूसरा स्टेटमेंट दिया है राम इज हेल्थी. तो जो राम इज स्मार्ट दिया है उसको मैंने सी से डिनोट किया और जो राम इज हेल्थी दिया है उसको मैंने डी से डिनोट किया। अब क्या करना है, ये दो सिंपल स्टेटमेंट का यूज करके मुझे कंपाउंड स्टेटमेंट बनाना है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया राम इज स्मार्ट और यहाँ पे लिख दिया राम इज हेल्थी. अब यहाँ पे कौन सा वर्ड आएगा, राम इज स्मार्ट और राम इज हेल्थी. तो यहाँ पे क्या आएगा, और आ जाएगा। तो ये जो और है फ्रेंड, ये क्या हो जाएगा, लॉजिकल कनेक्टिव्स हो जाएगा। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, लॉजिकल कनेक्टिव्स बोलेंगे। जो भी सिंपल स्टेटमेंट को जोड़ के, जो वर्ड सिंपल स्टेटमेंट को जोड़ के कंपाउंड स्टेटमेंट में कन्वर्ट कर दें, वो जो वर्ड रहेगा वो ऑलवेज क्या हो जाएगा, लॉजिकल कनेक्टिव्स हो जाएगा। चलिए एक और एग्जांपल लेते हैं और डिटेल में समझते हैं। फ्रेंड यहाँ पे मैंने एग्जांपल लिया है X a triangle is equilateral, X denote कर रहा है a triangle is equilateral and Y denote कर रहा है इट इज एन इक्विएंगुलर। वाई क्या डिनोट कर रहा है, इट इज एन इक्विएंगुलर। तो इसको मुझे कंपाउंड स्टेटमेंट में कन्वर्ट करना है। अ ट्रायंगल इज इक्विलेटरल, तो यहाँ पे कौन सा लॉजिकल कनेक्टिव्स आएगा, इट इज एन इक्विएंगुलर। तो क्या आएगा, if and only if, a triangle is equilateral if and only if it is an equiangular. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा इफ एंड ओनली इफ। यहाँ पे क्या आ जाएगा friend, if and only if आ जाएगा। और जो यहाँ पे इफ एंड ओनली इफ लिखा है मैंने, ये क्या हो जाएगा, लॉजिकल कनेक्टिव्स हो जाएगा। चलिए फ्रेंड एक और एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं यहाँ पे। फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल लिया है A denotes it rains heavily and B denotes school will be closed. यहाँ पे मैंने ए लिया है it rains heavily and B लिया है स्कूल विल बी क्लोज्ड। तो यहाँ पे कौन सा लॉजिकल कनेक्टिव्स मुझे यूज करना है जिसकी वजह से ये कंपाउंड स्टेटमेंट बन जाए, तो यहाँ पे मैं यूज करूंगा इफ इट रेन्स हैवली, मतलब अगर बारिश होगी then school will be closed. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, इफ आ जाएगा और यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आ जाएगा देन। यहाँ पे क्या आ जाएगा फ्रेंड, यहाँ पे आ जाएगा देन। तो क्या हो रहा है, if it rains heavily then school will be closed. तो ये क्या हो जाएगा, कंपाउंड स्टेटमेंट हो जाएगा। तो अभी तक मैंने कौन कौन से लॉजिकल कनेक्टिव्स आपको बताया, पहला मैंने आपको बताया एंड, दूसरा मैंने आपको बताया और, तीसरा मैंने आपको बताया if and only if, and fourth one आपको बताया मैंने इफ देन। ये फोर लॉजिकल कनेक्टिव्स मुझे ये चैप्टर में पढ़ने हैं। ये फोर लॉजिकल कनेक्टिव्स के जो प्रॉपर्टीज है उसको मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगा। इसके बारे में और भी डिटेल में हम लोग समझेंगे लॉजिकल कनेक्टिव्स क्या होता है, इसको और डिटेल में मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताने वाला हूं फ्रेंड। तब तक के लिए मैंने अभी तक आपको जो पढ़ाया उसको आपको क्या करना है, रिवाइज करना है। आशा करता हूं फ्रेंड आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो मोटिवेट करने के लिए एक लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड जिनको इस वीडियो से हेल्प हो सकती है उनको शेयर करें। साथ ही फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड अगर वीडियो पसंद आ जाए तो इसको ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और मैथ्स को प्रैक्टिस करते रहिए। जय हिंद।